गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि हमारा हीरो योयो असुरा क्वीन के इल्यूजन में उसे हरा देता है, जो देख असुरा क्वीन योयो से इम्प्रेस हो जाती है, जिसके बाद वो यहाँ से फोर किंग बनने के सफर में निकल जाता है। अब आगे जहाँ हम इस एपिसोड की शुरुआत में हेवन का सीन देखते हैं, जहाँ सभी लोग एक जगह पर इकट्ठा हुए थे। तभी वहाँ उनके बीच में उनके एम्परर एक छोटी सी बच्ची को लेकर आ जाते हैं और वहाँ सभी हेवन वॉरियर्स से कहते हैं कि हमारे इमॉर्टल वर्ल्ड में हमारे ही हेवन वॉरियर्स के ऊपर वो असुरा हमला कर उन्हें वहाँ जान से मारते जा रहे हैं, इसलिए आप सभी ही बताएं, क्या इस जैसी छोटी बच्ची वहाँ पर सरवाइव कर पाएगी? अब यह सुनकर वो लोग वहाँ कहने लगते हैं कि असुरास बहुत ज्यादा बेरहम होते हैं, इसलिए हमें उन्हें यहाँ जान से मार देना चाहिए। अब यह सुनकर वो एम्परर वहाँ कहते हैं कि हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा, वैसे भी मैंने ना जाने कितनी बार उनकी गलतियों को यहाँ नजरअंदाज किया था, पर अब बहुत हो गया, उन्हें समझाने का कोई फायदा नहीं, इसलिए हम सभी को मिलकर उन्हें यहाँ सबक सिखाना ही पड़ेगा और उन्हें यहाँ जड़ से ही खत्म कर देना होगा। अब ये सुनकर गुआंग वहाँ गॉड जियान से कहता है कि इस बारे में तुम क्या सोचते हो, जिस पर गॉड जियान कहते हैं कि असुरास काफी ज्यादा पावरफुल होते हैं, इसलिए अगर हमें उनसे जीतना है तो उसके लिए हमें काफी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। जिस पर गुआंग वहाँ उससे कहता है, क्या तुम भी उन असुरा से लड़ने को जाओगे? अब ये सुनकर गॉड जियान कहते हैं कि हाँ बिल्कुल, मुझे उनसे कुछ पुराना हिसाब बराबर करना है। तभी अब हमें दूसरी तरफ योयो को दिखाया जाता है, जो कि अब काफी ज्यादा पावरफुल हो चुका था और बड़ा भी। तभी अब कुआंग वहाँ अपने सभी असुरा वॉरियर्स से कहता है कि हमारा नया किंग तुम लोगों को यहाँ हमेशा प्रोटेक्ट करेगा, बदले में तुम सभी को भी उनकी सारी बातें माननी होगी। अब ये सुनकर वो सभी असुरा वॉरियर्स वहाँ इसके लिए मान जाते हैं। तभी अब योयो वहाँ आ गया, उन सभी से कहता है कि मेरे असुरा वॉरियर्स, अब हम सभी मिलकर एक नई जगह पर अपना नया घर बनाएंगे, साथ ही नए रूल्स भी, जिसके बाद हम सभी वहाँ पर अपनी अपनी सुकून की जिंदगी जिएंगे। अब यह सुनकर वो सभी असुरा वॉरियर वहाँ इसके लिए तैयार हो जाते हैं। तभी अब योयो उन सभी असुरा वॉरियर को लेकर यहाँ से एक नई सी जगह पर जाने लगता है। तभी वहाँ जाते जाते रास्ते में क्वांग योयो से कहता है कि इन सभी को यहाँ से दूसरी जगह शिफ्ट करने में मेरे काफी सारे पैसे खर्च हो गए हैं और इन सभी लोगों को यहाँ कैसे संभालना है वो बस मैं ही जानता हूँ, इसलिए मैं तुम्हारे यहाँ काफी ज्यादा काम आने वाला हूँ। अब यह सुनकर योयो वहाँ कहता है कि हम अपने नए सिटी में तुम्हें एक अच्छी पोजीशन देंगे। अब यह सुनकर वो लड़की भी वहाँ खुश हो जाती है और योयो से कहती है कि आखिर हम लोग यहाँ से कहाँ जा रहे हैं, जिस पर योयो यहाँ से आगे बढ़ते हुए उनसे कहता है कि हम लोग यहाँ से ईस्ट की तरफ जा रहे हैं, जहाँ पर ड्रैगन माउंटेन है और वहाँ पर असुरा ड्रैगन्स रहते हैं। हम भी उनके ही आसपास अपनी नई सिटी बनाएंगे और सुकून की जिंदगी जिएंगे। तभी अब हमें ड्रैगन किंग को दिखाया जाता है, जहाँ उसके पास उसका एक आदमी आ उससे कहता है कि आपसे मिलने हेवन से गॉड जियान यहाँ आए हैं।
अब यह सुन ड्रैगन किंग वहाँ हैरान हो जाता है और गॉड जियान के पास आ उससे कहता है कि आप यहाँ क्यों आए हैं, जिस पर गॉड जियान वहाँ उससे कहता है कि योयो अपने असुरा वॉरियर्स को लेकर इसी जगह की ओर आ रहा है ताकि वो यहाँ अपना एक किंगडम बनाकर हेवन गॉड पर अटैक कर सके। इसलिए हमारे गॉड एम्परर ने हमें ऑर्डर दिया है कि हम उन असुरा वॉरियर्स को यहाँ जड़ से ही मिटा दे, इसलिए जल्दी ही यहाँ पर एक वॉर शुरू होने वाली है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने सभी लोगों को लेकर यहाँ से निकल जाएं, नहीं तो उस वॉर के हमले से आपके भी लोग यहाँ मारे जा सकते हैं। तभी अब इधर यो-यो जब यहाँ से अपने सभी लोगों को लेकर जा रहा होता है तभी उसकी नजर वहाँ आसमान में पड़ जाती है, जहाँ वो देखता है कि कुछ गॉड्स सीधा यहाँ पर ही आ रहे हैं। तभी अब आसमान से वहाँ कुछ हेवन वॉरियर्स बड़े-बड़े पिलर को लेकर सीधा नीचे की ओर आ रहे होते हैं, जहाँ वो नीचे आते ही काफी बड़ा सा धमाका कर देते हैं। अब इस वजह से कुछ असुरा वॉरियर्स वहाँ घायल भी हो जाते हैं। तभी अब वहाँ हेवन से काफी सारे आग के गोले भी नीचे गिरने लग जाते हैं और उनके साथ ही कुछ हेवन के बड़े-बड़े वॉरियर्स भी वहाँ नीचे आ जाते हैं। तभी अब दूसरी तरफ हम वहाँ तीनों किंगडम्स के तीनों किंग्स को वहाँ देखते हैं, जहाँ वो लोग इस वॉर को शुरू होता हुआ देख कह रहे होते हैं कि गॉड्स को क्या लगता है कि वो हम लोगों को यहाँ हरा सकते हैं, पर शायद उन्हें पता नहीं है कि हमारी पावर्स उनसे कहीं ज्यादा है। पर तभी इतने में ही वहाँ एक फायर बॉल सीधा उनकी ओर ही आ जाती है। अब यह देख कर किंग जेन वहाँ उस पर अटैक कर उसे वहाँ डिस्ट्रॉय कर देते हैं और कहते हैं कि अब मुझे भी यहाँ से चलना चाहिए उन हेवन वॉरियर्स को जान से मारने के लिए। अब इतना कहते ही वो यहाँ से चले जाते हैं। तब यह देख कर लॉर्ड वांग भी वहाँ कहते हैं तो फिर मैं यहाँ रहकर क्या करूँगा। अब इतना कहते ही वो भी यहाँ से चले जाते हैं। तभी अब वहाँ क्वीन असुरा भी कहती है कि सच में आज तो मुझे काफी ज्यादा मजा आने वाला है, क्योंकि मुझे काफी सारे फ्रेश मीट जो खाने को मिलने वाले हैं। तभी अब हमें ड्रैगन कैसल को दिखाया जाता है, जहाँ उन लोगों के ऊपर भी वही आग के गोले आकर गिरने लगते हैं और उनका लीडर अपने सभी लोगों को वहाँ से बचाने की कोशिश कर रहा होता है, जिसके बाद वो वहाँ काफी गुस्साते हुए गॉड जियान से ही कहने लग जाता है कि ये सब बस तुम्हारी ही वजह से हो रहा है, तुमने हमारे क्लेन को यहाँ बर्बाद कर दिया। और तभी इतने में ही गॉड जियान वहाँ देखता है कि एक आग का गोला वहाँ सीधा एक बच्चे के ऊपर ही गिरने वाला है, तो वो तुरंत ही जाकर उस बच्चे को वहाँ बचा लेता है और उस ड्रैगन किंग से कहता है कि जितनी जल्दी हो सके तुम अपने सभी लोगों को लेकर यहाँ से दूर चले जाओ। अब इतना कहते ही वो भी यहाँ से उस वॉर में शामिल होने को चला जाता है, जहाँ उस वॉर में एक बड़ा सा हेवन वॉरियर वहाँ जमीन पर जोर से एक पिलर को मारता है, जिस वजह से वहाँ कई सारे असुरा वॉरियर्स घायल हो जाते हैं और उनसे बचकर इधर उधर भागने लग जाते हैं। तभी एक हेवन वॉरियर वहाँ कुआंग की बेटी के पीछे ही पड़ जाता है उसे वहाँ जान से मारने के लिए, भाई तभी वो उसे वहाँ से दूर फेंक देता है। अब यह देखकर वो लड़की वहाँ काफी ज्यादा डर जाती है। भाई तभी अब जैसे ही वो हेवन वॉरियर वहाँ उस पर अटैक करने को करता है, वैसे ही वहाँ हमारा हीरो योयो आ जाता है और अपने पूरे गुस्से के साथ उस पर अटैक कर उसका गला ही काट देता है। पर तभी कुछ ही देर बाद उसका गला वहाँ फिर से जुड़ जाता है। अब यह देखकर योयो वहाँ काफी ज्यादा हैरान हो जाता है और कहता है आखिर ये कैसे हो सकता है? और तभी वो वहाँ इसका पता लगाने के लिए अपनी गॉड ऑफ वार आइज का यूज करता है, जहाँ उसे पता चलता है कि उस बड़े वॉरियर के अंदर तो वो हेवन वॉरियर ही छुपे हुए हैं, जो कि उन्हें वहाँ कंट्रोल कर रहे हैं। इसलिए अगर मैं उन्हें ही मार दूं तो इन बड़े वॉरियर का तो काम खत्म हो जाएगा। अब इतना कहते ही वो वहाँ उन पर अटैक कर उसके अंदर से उस वॉरियर को बाहर निकाल उसे वहाँ जान से मार देता है। अब वो इसी तरह से दूसरे वॉरियर के साथ भी ऐसा ही करता है और उन्हें भी वहाँ जान से मार देता है। वहीं दूसरी तरफ लॉर्ड वांग भी उन बड़े वॉरियर्स के अंदर से उन हेवन वॉरियर्स को बाहर निकाल उन्हें वहाँ जान से मारते हुए कहते हैं कि मैं तुम लोगों से काफी ज्यादा नफरत करता हूँ। तभी इधर कुछ असुरा वॉरियर्स वहाँ उन बड़े वॉरियर के ऊपर चढ़ उन्हें वहाँ जान से मारने की कोशिश कर रहे होते हैं, पर उस वॉरियर को वहाँ इस बात का पता चल जाता है तो वो वहाँ अपने ऊपर से उन्हें वहाँ से हटाने लग जाता है और उन पर जैसे ही अटैक करने की कोशिश करता है वैसे ही वहाँ हमारा हीरो योयो आ जाता है और उस पर अटैक कर उसे वहाँ जान से मार देता है। जिसके बाद हम वहाँ देखते हैं कि हेवन से कुछ रास्ते बनते हुए नीचे आ रहे होते हैं, जिनसे काफी सारे हेवन वॉरियर्स नीचे आ सीधा अपनी एरो से उन असुरास पर अटैक कर देते हैं, जिस वजह से वहाँ काफी सारे असुरास मारे जाते हैं। अब यह देखकर योयो वहाँ अपनी पावर ऑरा को रिलीज कर उन एरो को वहीं रोक देता है और उन हेवन वॉरियर्स पर काफी सारे अटैक कर उन्हें वहाँ जान से मार देता है। भाई तभी कुछ ही देर में वहाँ और भी सारे हेवन वॉरियर्स आ योयो को चारों तरफ से घेर लेते हैं, जो देख योयो वहाँ पूरे गुस्से में आ उन सभी के सभी हेवन वॉरियर्स को यहाँ से उड़ा कर दूर फेंक देता है और अपने सभी असुरा वॉरियर को उन हेवन वॉरियर पर अटैक करने का ऑर्डर दे देता है, जहाँ यह सुनकर वो सभी के सभी दोनों साइड के वॉरियर्स एक दूसरे से फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं। जहाँ इसी बीच जैसे ही एक हेवन वॉरियर वहाँ क्वांग पर अटैक करने की कोशिश करता है, वैसे ही वहाँ उसकी बेटियाँ उन्हें वहाँ बचा लेती है। तभी इधर जैसे ही एक असुरा वॉरियर वहाँ एक हेवन वॉरियर को जान से मारने की कोशिश करता है, वैसे ही वहाँ पर गॉड जियाना उस असुरा वॉरियर का काम तमाम कर देती हैं। अब यह देखकर वो हेवन वॉरियर वहाँ हैरान हो जाता है कि फाइनली आप यहाँ आ ही गए। तभी अब वहाँ जैसे ही दूसरा असुरा वॉरियर गॉड जियान पर अटैक करने को आता है तो वो उस पर अपनी काफी ज्यादा पावरफुल पाम अटैक कर उसे वहाँ जमीन में गाड़ देते हैं। वही तभी अब उनकी नजर वहाँ योयो पर पड़ जाती है, जो वहाँ अकेले ही इतने सारे हेवन वॉरियर्स को संभाल रहा होता है। तभी अब योयो की भी नजर वहाँ गॉड जियान पर पड़ जाती है, जहाँ वो उसे देख कर कहता है कि ये कौन है जिसे मैं यहाँ स्कैन नहीं कर पा रहा हूँ। अब इतना कहते ही वो वहाँ सीधा गॉड जियान पर भी अटैक पर अटैक करना शुरू कर देता है, पर गॉड जियान तो वहाँ उसके सभी अटैक को ब्लॉक कर अपनी पावर को एक्टिवेट कर योयो को वहाँ से दूर फेंक देता है। अब यह देख कर सारे के सारे असुरा वहाँ हैरान हो जाते हैं कि किसने हमारे किंग को यहाँ नीचे फेंक दिया। तभी इधर गॉड जियान वहाँ योयो से कहते हैं कि मेरा नाम गॉड जियान है और मुझे पता है कि तुम एक असुरा किंग हो। अब यह सुनकर योयो कहता है कि मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम कौन हो, मैं बस इतना जानता हूँ कि मुझे बस सभी गॉड्स को यहाँ जान से मारना है। अब यह सुनकर गॉड जियान वहाँ हंसते हुए कहता है कि तुम्हारी हिम्मत तो सच में कमाल की है, तुम असुरास की ताकत ही गुस्सा होता है, पर तुम अगर अपनी सारी कंप्लेन हमारे सामने रखो तो हम सभी मिलकर उन्हें सॉल्व कर सकते हैं, जिस वजह से हमारे बीच कभी ऐसी फाइट होगी ही नहीं, ना कोई मारा जाएगा। अब यह सब सुनकर योयो को वहाँ साओयू की याद आने लग जाती है, जिसके बाद गॉड जियान वहाँ कहते हैं कि तुम अकेले ही ऐसे पर्सन हो जो इस पूरी सिचुएशन को यहाँ चेंज कर सकता है। पर योयो इसके लिए वहाँ नहीं मानता और कहता है कि तुमने हमारे पूर्वजों को यहाँ धोखा दिया और उन्हें अपने हेवन से बाहर निकाल दिया, इसलिए हमारे बीच सुलह कभी नहीं हो सकती है। अब इतना कहते ही वो दोनों वहाँ फिर से एक दूसरे से काफी टेरिफाइंग तरीके से लड़ने लग जाते हैं। तभी अब इसी फाइट के दौरान गॉड जियान योयो पर अटैक कर उसे सीधा हेवन से आए उस रास्ते के ऊपर ही पहुंचा देता है और अब वो भी उसी जगह पर आ जाता है जहां योयो उस पर हैंड टू हैंड फाइट करना स्टार्ट कर देता है। पर गॉड जियान तो उसके सभी अटैक को वहाँ डॉज कर उसके कंधे पर एक जोरदार सा पाम अटैक कर उसे यहाँ से दूर फेंक देता है, जिसके बाद वो दोनों वहाँ फिर से एक दूसरे से फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं। अब इस वजह से वो हेवन गॉड का रास्ता ही वहाँ टूटने लग जाता है, पर वो लोग वहाँ फिर भी नहीं रुकते और एक दूसरे से फाइट किए जा रहे होते हैं। अब यह देखकर वो सभी के सभी लोग वहाँ हैरान हो जाते हैं। पर तभी अब इधर उन दोनों के बीच वहाँ काफी खतरनाक सी फाइट स्टार्ट हो जाती है, जहाँ यो यो उस गॉड पर अटैक कर उसे वहाँ जमीन में ही गाड़ देता है और उस पर जैसे ही एक खतरनाक अटैक करने को जाता है वैसे ही गॉड जियान वहाँ अपनी किसी टेक्निक का यूज कर खुद को एक गोल्डन बॉडी में चेंज कर लेते हैं और यो यो की स्वॉर्ड को पकड़ उसे यहाँ से दूर फेंक देते हैं। पर यो यो अब भी वहाँ हार नहीं मानता और अपनी खतरनाक ऑरा को वहाँ रिलीज कर सीधा उस गॉड के ऊपर अटैक पर अटैक करना शुरू कर देता है। पर वो गॉड वहाँ उसके सभी अटैक को काफी अच्छे से ब्लॉक कर उसे वहाँ काफी अच्छी टक्कर दे रहा होता है। जहाँ अब इसी तरह से कुछ देर तक फाइट चलने के बाद वो गॉड वहाँ अपनी एक गोल्डन बिग बॉडी को क्रिएट कर लेता है और सीधा उसे वहाँ कंट्रोल करते हुए योयो के ऊपर अटैक कर देता है। इधर योयो भी उसकी तरफ आगे बढ़ते हुए अपनी बॉडी से एक ड्रैगन ऑरा रिलीज कर रहा होता है, जहाँ जैसे ही वो ऑरा उस गॉड से टच होता है वैसे ही उसकी गोल्डन बॉडी वहाँ जंजीरों में कैद हो जाती है। अब इसी मौके का फायदा उठा योयो उस पर इतना जोरदार सा अटैक करता है कि उसकी गोल्डन बॉडी ही वहाँ डिस्ट्रॉय हो जाती है और वो गॉड जियान वहाँ बाहर आ जाता है। तभी योयो उस पर भी अपनी स्वॉर्ड से अटैक कर उसे वहाँ क्रैक करने लग जाता है। पर यह देखते ही वो गॉड भी वहाँ अपनी काफी पावरफुल पंच का यूज कर योयो पर एक जोरदार सा अटैक कर देता है। पर योयो फिर से वहाँ काफी ज्यादा गुस्साते हुए उसके ऊपर एक खतरनाक सा अटैक कर देता है, जिस वजह से वहाँ एक काफी बड़ा सा धमाका हो जाता है और दोनों ही वहाँ घायल हो नीचे की ओर गिरने लग जाते हैं। अब यह देख कर वो गर्ल वहाँ परेशान हो जाती है। पर तभी इधर एक ड्रैगन आ गॉड जियान को वहाँ नीचे गिरने से बचा लेता है और यहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ योयो सीधा वहाँ जमीन में आकर गिर जाता है, जहाँ तुरंत ही वो लड़कियाँ योयो के लिए परेशान होने लग जाती है। तभी इधर हेवन में एक वॉरियर एम्परर के पास आ उनसे कहता है कि गॉड जियान असुरा से हार गए, जिस पर एम्परर गॉड वहाँ काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं और अपनी वॉरशिप को लिए उन असुरा से फाइट करने के लिए नीचे आ जाते हैं। अब यह देख कर योयो की भी वहाँ आँख खुल जाती है और वो खड़ा हो वहाँ हंसते हुए कहने लगता है कि अब तो मैं उन सभी गॉड्स को यहीं पर ही मार दूंगा। इसी के साथ हमारा the asura king का सीजन वन एंड होता है फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.